सो रुको जरा, सबर गरो, अभी हुषपा, हुषपा राज, अगे देले साउथ के सुपर इस्टार, आइकोनिक इस्टार, अलु अर्जुन की मच अवेटेड मूवी पुषपा का धमाकेदार टेलर रिलीज होने के बाद सोशल मीडिया पर छागया है और इस टेलर ने कई सारे रिकॉर्ड बना लिये हैं और कई सारे रिकॉर्ड तोड़ भी दिये हैं जी हाँ दोस्तों पुषपा मूवी का टेलर रात के समय रिलीज किया गया था किसी कारण के चलते और जैसे ही सुबा होई तो पुश्पा मूवी के टेलर को धमाकेदार रिस्पॉंस मिलना चालू हुआ और 24 घंटे से कम समय में इस मूवी के टेलर को 20 मिलियन से जादा वीव्स मिल चुके हैं जबकि 2 मिलियन के करीब लाइक्स भी हासिल हो चुके हैं तो अलो अरजुन ने अपना ही रिकार्ड तोड़ दिया है और उनकी पहली ऐसी मूवी बन चुकी है जिसको इतने कम समय में इतने जादा वेव्स मिले हैं वही मैं आपको बता दो कि इस मूवी का टेलर बहुत ही जबरदस्त है जिसको हमें देखने के बाद ये फील होता है कि कहीं न कहीं ये मूवी के जीफ चैप्टर 2 के लेवल की होने वाली है इस टेलर के अंदर हमें बहतरीन डायलॉग के साथ साथ हाई लेवल के एक्शन सी बहुत ही कुछ देखने को मिलने वाला है बिलकुल के जीफ चैप्टर 2 मूवी की तरह तो ये एक एक्शन थीलर मूवी होने वाली है जिसके लीड ओल में हमें साथ के सुपरिश्टार अलू अर्जुन रश्मी का मंदना और फाहत फाजिल जैसे सुपरिश्टार देखने क मिलेंगे तो इस मूवी के अंदर जो सबसे अहम किरदार होने वाला है वो होने वाला है पुष्पा का यानि अलू अर्जुन का जिसके इर्द गिर्द इस मूवी की कहानी घूमेगी अब वो देखना दिल्चस्प ये होगा कि केजी एफ चैप्टर 2 की तरह इस मूवी के अंदर भी हमें देखना ये होगा कि हीरो एक विलन है या फिर वो सच मुछ एक हीरो है वो कौन सा काम करता है वो इस मगलिंग का काम करता है या फिर कुछ और करता है या इस मगलिंग से लोगों को आजाद कराना चाहता है आखिर किस तरह की सस्पेंस है इस मोवी के अंदर य सारी जानकारी तो आपको पूरी मूवी देखने के बाद ही मिलेगी तो काफी धमाकेदार श्टोरी होने वाली है तो आप इस मूवी को एक बार जरूर देखना लेकिन अगर बात करें इस मूवी की रिलीज डेट की तो उससे पहले आप हमें कमेंट करके जरूर बताना कि होने के बाद अपने मोबाइल में ही देखोगे आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं तो वहीं मैं आपको बता दो कि ये मोवी 17 दिसंबर को सिनिमा घरों में रिलीज होने जा रही है और इस मोवी को हिंदी डब में भी रिलीज किया जाना है मज़ा आया और मैं ये जो मज़ा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता